Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम पढ़ेंगे class 1 की Hindi Workbook Chapter9 bandar aur gilhari। तो इसे पढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से NCERT the mind को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और पास में दिए गए bell icon को भी प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड सारे वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। और अगर आपने अभी तक bandar aur gilhari चैप्टर नहीं पढ़ा है तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां से निकाल के भी इसे पढ़ सकते हैं। तो चलिए बच्चों, Workbook बनाते हैं। आप भी अपना Workbook निकालिए और मेरे साथ-साथ बनाना स्टार्ट कीजिए। तो देखिए, ये एक कहानी है जिसे आपने पढ़ा ही होगा। तो बंदर कहाँ बैठा था, तो कहानी में आपने पढ़ा होगा कि बंदर कहाँ बैठा था, तो वो पेड़ पर बैठा था, तो लिखेंगे पेड़ पर। उसके बाद देखिए, गिलहरी ज़मीन पर क्या कर रही थी, तो गिलहरी ज़मीन पर उछल कूद कर रही थी, इस तरह से लिखेंगे। और उसके बाद देखिए, गिलहरी को अचानक क्या दिखाई दिया, तो बंदर की पूंछ दिखाई दी। गिलहरी बंदर की पूंछ पर क्या करने लगी, तो झूल रही थी वो, ठीक है, बंदर की पूंछ पर वो झूल रही थी। इसके बाद गिलहरी को कैसा लगा, तो बड़ा मज़ा आया, उसे झूलने में बहुत मज़ा आया। बंदर को कैसा लगा, तो गुदगुदी लग रही थी, ठीक है, इस तरह से ही लिखेंगे इसे। उसके बाद है कि पेड़ पर रहने वाले किन्हीं चार पशु पक्षियों के नाम लिखो। तो देखिए, जो पेड़ पर रहते हैं वो पशु पक्षियों के नाम लिखना है। तो देखिए, बंदर रहते हैं, उसके बाद गिलहरी, कोयल, मैना, तो इस तरह से हम लिख देंगे। और उसके बाद देखिए, लंबी पूंछ वाले जानवरों के सामने लिखो, लंबी पूंछ, छोटी पूंछ वाले जानवरों के सामने लिखो छोटी पूंछ, ठीक है, लंबी पूंछ और छोटी पूंछ उसके सामने लिखना है। तो देखिए, यहाँ पे जानवर का नाम है, तो जानवर देखिए बंदर है, तो बंदर का कैसा पूंछ होता है, तो लंबी पूंछ। उसके बाद हाथी का कैसा होता है, छोटी पूंछ। उसके बाद देखिए, चीता का पूंछ कैसा होता है, तो लंबी पूंछ। भालू का छोटी पूंछ, खरगोश का छोटी पूंछ, चूहा का लंबी पूंछ। तो इस तरह से इसे लिख देंगे। उसके बाद है कि सही कथनों पर ठीक और गलत कथनों के सामने कांटे का निशान लगाओ। तो देखिए, इसमें कि बंदर की छोटी सी पूंछ ज़मीन पर लटक रही थी, तो नहीं, इसमें ना कांटे का निशान हो जाएगा। उसके बाद गिलहरी पेड़ पर उछल कूद कर रही थी, तो इसमें भी कांटे का निशान हो जाएगा।
उसके बाद देखिए बंदर को दर्द होने लगा तो कांटे का निशान। उसके बाद बंदर ने गिलहरी को ज़ोर से डांटा तो इसमें भी कांटे का निशान। और गिलहरी हंसती हुई पेड़ पर चढ़ गई तो इसमें सही का हो जाएगा निशान। तो इस तरह से इसे बना लेंगे। और उसके बाद है कौन क्या खाता है, कोई दो चीज़ें लिखो। तो देखिए बंदर वो क्या खाता है, केला खाता है और पत्ते खाता है। उसके बाद देखिए गिलहरी, तो गिलहरी क्या खाती है, वो फल और अखरोट, मूंगफली, तो ये सारी चीज़ें गिलहरी खाती है। तो इस तरह से लिखेंगे। और उसके बाद देखिए हाथी, तो हाथी क्या खाता है, वो गन्ना, केला। उसके बाद भालू, तो भालू जो है वो मछली, पत्ते। उसके बाद तुम क्या खाते हो, तो रोटी और सब्जी, दाल, चावल, बहुत सारी चीज़ें खाते हैं, तो ये लिखेंगे। तो अब देखिए इसमें कौन क्या करता है, ठीक है। तो यहाँ देखिए कौन क्या करता है, मिलान करो। तो मिलान करना है तो यहाँ पे देखिए गाय, तो गाय जो है रंभाती है, है ना, यानी कि साउंड बता बताना है इसका साउंड, कौन सा साउंड निकालती है, तो वो क्या करती है, रंभाती है। उसके बाद शेर, तो शेर क्या करता है, वो दहाड़ता है, इसमें मिलान करेंगे। फिर गधा क्या करता है, तो गधा जो है ना वो रेंगता है, रेंगता है, इसमें कर देंगे। उसके बाद हाथी, तो हाथी चिंघाड़ता है। उसके बाद है कुत्ता, तो कुत्ता भौंकता है। उसके बाद ऊँट, तो ऊँट बलबलाता है। तो इस तरह से सारे को मैचिंग कर देंगे। उसके बाद है यहाँ पे गिलहरी और बंदर की पूंछ बनाओ। तो अब देखिए पूंछ बनाना है तो आपके बुक में भी इस तरह से पिक्चर बना होगा और इसमें इसका पूंछ बनाना है। इधर ये बंदर है और इधर गिलहरी है, तो ये दोनों का पूंछ बनाना है। तो आप इस तरह से पूंछ बना दीजिएगा, ठीक है। इस तरह से पूंछ बनाना है अच्छी तरह से। और आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। तो आपको कैसा लगा पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए। और अच्छा लगा हो आपको मेरा पढ़ाना तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरे सारे वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। और अगर आपको कहीं भी समझने में प्रॉब्लम हो रही हो तो आप मुझसे कमेंट के द्वारा भी पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.